रावण के विषय में भुज बल विश्व वश करी राखेउ कौन स्वतंत्र, भुज बल विश्व वश करी राखेउ कौन स्वतंत्र, अमंडलीक मनि रावण राज करई निज मंत्र। मंडलीक मणि, <laughs> रावण स्वयं को <laughs> मंडलीक मणि अर्थात चक्रवर्ती मानता था। एक ही समय में <laughs> दो जन चक्रवर्ती राजा रही का, तो राजा दशरथ तो घला चक्रवर्ती का। ससुर चकवई कोसल राऊ, ससुर चकवई कोसल राऊ, अभुवन चारि दस प्रगट प्रभाव। राजा दशरथ चक्रवर्ती सम्राट हैं और रावण भी चक्रवर्ती सम्राट है, तो चक्रवर्ती दो कैसे हो गए? चक्रवर्ती उसे कहा जाता है या बोला कि थे कि वो समय <laughs> आ, सब तो अपन अपन देश के राजा हैं, लेकिन सब देश के राजा अपन सियान बना करके रखे। जैसे हर पंचायत में एक एक सरपंच है ना, लेकिन ब्लॉक स्तर में पंचायत मन के एक सरपंच है मुखिया होते नहीं, ब्लॉक स्तरीय सरपंच संघ के अध्यक्ष हो इसे कहते कहते हैं तुला दो पंचायत मिले का नहीं मिले पर एक ही मिले, लेकिन वो सरपंच मन के सियान है, तो राजा मन के सियान, सबो राजा मन के जो जिनकर निर्देश ला वो राजा मन स्वीकार करी तो बोला चक्रवर्ती कहे जाते नहीं। तो एक ही समय में दूजन चक्रवर्ती सम्राट <laughs> कैसे हो गए? तो राजा दशरथ जो उन्हें घोषित चक्रवर्ती सम्राट हैं और ये अघोषित चक्रवर्ती सम्राट, भुजाओं के ताकत से स्वयं अपने आप को चक्रवर्ती बना करके रख दिया नहीं। और राज करे निज मंत्र, अपने मंत्र को चलाता था, अपने मंत्र को राज करे निज मंत्र, ये नियम जो बनाता था वही नियम चलाता था। भाई मनुष्य के लिए जो नियम बनी हुई है ये नियम का परिपालन नहीं करता था। एक, एक अच्छा एक छोटे से भाव है अरण्य कांड में आते, शूर्पणखा जब भगवान कर जाते नहीं, रुचिर रूप धरी प्रभु पही जाई, बोली वचन अधिक मुस्काई, तुम सम पुरुष नमो सम नारी, तुम सम पुरुष नमो सम नारी, यह संजोग विधि रचा विचारी। अब नीचे देखो, शूर्पणखा कथे कितना है नहीं, मम अनुरूप पुरुष जग माही, देखे खोज लोक तिहु नाही, और ताते अब लगी रहूं कुंवारी, मन माना कछु तुम ही निहार। अब रिवीजन करो। शूर्पणखा पहली का कहिस, तुम सम पुरुष न मो सम, और खालेम का थे ताते अब लगी रहे हो, तो नारी पहली हुई कुंवारी पहली हुई? कुंवारी पहली होना चाहिए भाई, परंपरा के अनुसार कुंवारी हो एक बाद नारी होते ना, कि नारी हो एक बाद कुंवारी होते नहीं। तो भगवान का ये तो बड़ा विचित्र नियम है, ये पहली नारी है अब बाद में नहीं। <laughs> मंडलीक मनि रावण राज करे निज मंत्र। <laughs> आ, ये संदर्भ में एक बात आते कोनो कोनो संत मन बड़ा बढ़िया बताइन कि शूर्पणखा करा, <laughs> शूर्पणखा रावण करा, राम जी करा आइन और आए के बाद एकदम सत्य बोलिन पहले नहीं <laughs> कि मैं नारी हूँ। वैसे विद्युत जुहा के संग होकर ब्याह हो रही से, और रावण बड़ दिन तक के अपन बहनी नहीं पैसना तो खोजवाइस खोजवाइस तो ये गंधर्व विवाह करे से गंधर्व विवाह। वैसे वेदव्यास जी महाराज महाभारत ग्रंथ में विवाह के दस प्रकार लिखे, पैशाच विवाह, असुर विवाह, गंधर्व विवाह, मनुष्य विवाह, दैव विवाह इत्यादि दस प्रकार के विवाह पद्धति है। और गंधर्व विवाह और इस शूर्पणखा जेला छत्तीसगढ़ी में <laughs> या वो परंपरा में होता ही है कि <laughs> वर और कन्या दोनों एक दूसरे ला पसंद करके आ, भाग जाते हैं, भागे के बाद ना अपन महतारी बाप से स्वीकृति बाद में लेते हैं। बिहाव पहली होते है और माँ बाप के स्वीकृति बाद में होते है। अब जब छत्तीसगढ़ी में उड़हरी आज कहते नहीं, अब सोच सोच बात बता दूं, अब कहते कि हम पैकिंग करत रही हूँ <laughs> और शब्दों नहीं मिलते, पैकिंग करत करत मैं थर्रा गया, शब्द नहीं मिलत नहीं।
गंधर्व विवाह समझ
<laughs> मैं इस बात ला नहीं बोला हूँ ऐसे कि ना।
गंधर्व विवाह समझ लो, गंधर्व गंधर्व परंपरा का है।
<laughs>
जो नाच गान करे ना वैदिक काल में राजा दरबार में बजाय गंधर्व भी मन लगे जाते जिनला हमारे छत्तीसगढ़ में गाड़ा जिनला बोलते हैं। उमन ओकरे से आदमी आना जुड़े सबसे नाचे कूदे बड़ा प्रमुख है। तो मन परंपरागत वादा को नर्तक तो उनकर मन के आज जैसे सांस्कृतिक कार्यक्रम चलत है अक्सर गंधर्व विवाह सांस्कृतिक कार्यक्रम समाज में व्याप्त लेकिन वो वो लड़की वो लड़का पसंद कर ली तभी हाँ करी तो कर बाद में दाई तो गंधर्व विवाह आज के परंपरा नहीं वैदिक काल के आदि काल की परंपरा है, अनादि काल से।
जी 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 जी।
और तब से लेके वो एक वो नाम दे दिए भाई गएगा वो फिर वो नाचत गात
<laughs>
और ठीक है वो गंधर्व विवाह वो शब्द बनी। अब फिर ओकर बाद समाज में एक मान्यता दे दी कि लंबा समय तक एक साथ में जीवन यापन करे तो विवाह गंधर्व शब्द वही।
जी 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 तो मैं वो बात कहते रहे हूं कि विद्युत जिह्वा के साथ गंधर्व विवाह करीन। बाद में रावण खोजवा करके और बलवाइस तो देखते हैं ये तो परिणय सूत्र में बंध गए। चंद्रहास तलवार निकाली तो रावण हा विद्युत जिह्वा के गर्दन ला अलग कर दी। तो शूर्पणखा कहते भैया ये का करे के? बोले रावण कहते जिसने अपराध किया है उसे मैंने दंडित किया है। अबे जो उन गलती करे ते सजा दे हो, अब मैं राजा हूँ, शासक हूँ, मोर राज्य में कोनो <laughs> गलत करही तो बोलो तो अपराध के सजा भोगे लगी। तो किस तो अपराध के सजा बोल दे हस, लेकिन तो मैं तो विधवा हो गया हूँ। किस भाई जिस नारी का पति जीवित न रहे उस नारी के हाथों की चूड़ियां और माथे की सिंदूर निकल जाती है और उसे विधवा कहा जाता है। तो रावण के से कहाँ के नियम है? तो कैसे विधिक विधान है। तो शूर्पणखा ला रावण कथे ये, ये रावण के लंका है, यहाँ जौन भी विधान चलते ना रावण एक चलते, विधिक विधान नहीं चले, यहाँ रावण के विधान चली नहीं। तुम्हारा पति विद्युत जो था उनका प्राणांत हो गया है, तो एक काम करो, सिर का सिंदूर निकाल दो और हाथों की चूड़ियां रहने दो। और आज के बाद लंकाधिपति रावण ये घोषणा करता है कि हमारी बहन शूर्पणखा नारी नहीं, विधवा नहीं, बल्कि कुंवारी है। ये हम घोषणा करते हैं, लिख के देते हैं। तो शूर्पणखा पहली तो ओरिजिनल बात ला बताई, ओकर बाद के हिस के ताते अब लगी रहे कुंवारी, एकरे से ती कुंवारी हूँ, आओ कुंवारी नहीं, मैं ओरिजिनल कुंवारी थोड़े हूँ नहीं। तुम सम पुरुष न मौसम नारी, यह संजोग विधि रचा विचारी, के ताते अब लगी रहूं कुंवारी, मन माना कछु तुम ही निहारी। तो राम जी घला <laughs> ऐसे यहाँ महाराष्ट्र चल देना मराठी आवत है, या तो उड़ीसा नजदीक है, उड़ीसा चल देना उड़िया भाषा आवत है ना, तो बड़ा गौरवान्वित होता ना हम। <laughs> इकरे कस बोल डर नहीं सकी के। <laughs> बिल्कुल <laughs> भले अशुद्धि रहा है वो भाषा में सीखे हन। <laughs> जो जो हमार मातृभाषा है बोला जब पकड़ रखबो दूसर देश या दूसर प्रांत के भाषा में उतना पकड़ नहीं रहा है, लेकिन एक खुशी रहते कि हमें प्रांत में आगे नहीं भाषा हमला मालूम है कि तो भगवान घला प्रयोग करी चले भाई <laughs> तोरे भाषा में बोल दे जाए कि के नहीं। सीतहि चितई कही प्रभु बाता, और अहई कुंवार मोर लघु भ्राता। अहई कुंवार मोर लघु भ्राता। लक्ष्मण जी के शादी हो गए, भगवान नहीं जानत रही इसका, जानत रही से। अब तोरे भाषा में बता दो कि अरे भाई <laughs> तोर पति बहुत दिन से नहीं है तो ते कुंवारी हो गई।
लंका के नियम में गए नहीं, तोर पति नहीं है ते कुमारी हो गए। तो ये लक्ष्मण जी घला के बहुत दिन ले पत्नी नहीं है, तो लंका के नियम में कुंवारा हो ही कि नहीं? अही कुंवार मोर लघु भ्राता। और दूसरा भाव ये है, दूसरा भाव का है, स्वरूप नखा रावण के बहिनी और दुष्ट हृदय दारुण जस अहिनी। दुष्ट हृदय दारुण जस अहिनी, अहिनी मतलब सर्पिनी। और ते मोर से बिहाव प्रस्ताव करता ते सर्पिनी है, तो आदमी के सर्प से बिहाव हुई क्या? नहीं। <laughs> तो सांप के व्यवस्था है ना हमारे कर नहीं। कि शेष सहस्र शीस जग कारण, शेष सहस्र शीस जग कारण, और सो अवतरई भूमि भय टार। लक्ष्मण जी शेषावतार है तो <laughs> तू सर्पिनी है, तो इसलिए दोनों का परिणय हो सकता। तो मूल भाव में ये कहते रहे हैं कि राज करई निज मंत्र, नहीं, ये अपने मंत्र से या स्वयं घोषित, अ, कहना चाहिए चक्रवर्ती सम्राट था कौन? रावण। और सर्वमान्य चक्रवर्ती सम्राट था राजा दशरथ। नहीं तो ससुर चकवई कौशल राऊ, अभुवन चारि दस प्रगट प्रभाऊ, जिनका चौदहों भुवन में प्रभाव था, चौदहों भुवन में है भाई। जब स्वर्ग में राजा दशरथ बैठने के लिए जाते थे, जीते जी <laughs> अपन मरे बिना सरग नहीं दिखे, ऐसे कहावत है छत्तीसगढ़ में, नहीं, अपन मरे बिना सरग नहीं दिखे। और राजा दशरथ जीते जी सरग में जाके बैठ उठ के आ जाए, नहीं। और देवराज इंद्र भी अर्ध सिंहासन आसन दे ही, आधा सिंहासन, अ, राजा दशरथ ला बैठे बर दे, इतना। तो ससुर चक्रवई कौशल रावु, भुवन चार दस प्रगट प्रभाव। तो मैं मूल बात जो बात आपके बीच रखना चाहत रहे हूँ, अ, बात तो बड़कन बोल रहे हो, का बात रखना चाहते हो तेने <laughs> बुलाए धरता है नहीं। तो मैं है मरम है ना, हाँ हाँ, ये, ये यहाँ से मैं हट गए रहे हूँ, है ना। आ, देख <laughs> फंसत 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 कहाँ जा फंस गए रहे हूँ <laughs> है नहीं। <laughs> हाँ।
ऐसे मत करना है।
हाँ।
देखो, हजार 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 घंटा भगवान
<laughs> नहीं, लेकिन ये, ये, ये ऐसा भूल हमसे होना भी जरूरी था।
वो अपन बता सकते हैं अपन।
काबर हमन बोलत बोलत ऐसे बोल डरथन के ऐसना भूल आते छे, मूल बात ले भटक जतन नहीं, एकर से ते ऐसना भूल करके भी बताना रही से नहीं भाई।
नहीं बोला तो मन मत करो।
<laughs> नहीं तो सुनहु सियाव्रत रुचिर सुशीला, सुनहु सियाव्रत रुचिर सुशीला, और मैं कछु करब ललित नर लीला। ये तुम पावक मह करहु निवासा, कि जब लगी करम निशाचर नासा, लक्ष्मण हूँ यह मरम न जाना, और जो कछु चरित रचा भगवाना। लक्ष्मण हूँ यह मरम न जाना। तो भगवान हाँ मरम ला जना नहीं देती लक्ष्मण जी ला। ये भाई इतनी सेवा कर रहे हैं लक्ष्मण जी महाराज, तो लक्ष्मण से छुपा करके क्यों रखा गया? तो बात ये रही से लक्ष्मण हूं यह मरम न जाना, लक्ष्मण जी भी मरम नहीं जानिस। और यहाँ एक बात और रखे रहे हो कि प्रेम आतुर सब लोग निहारी, कौतुक कीन कृपाल खरारी, अमित रूप प्रगटे ते काला, हम मिले जथाविधि सबहि कृपाला, क्षण महु मिले सबहि भगवाना, और उमा मरम यह काहू न जाना। नहीं, और यहाँ लक्ष्मण हूँ यह मरम न जाना। कौन से मरम को नहीं जाने? जो नरलीला भगवान करने जा रहे हैं। नरलीला क्यों करने जा रहे हैं? तो कामिन के दीनता दिखाई और विषयन के धीरन के मति भक्त विरति दिढ़ाई, है नहीं? धीरन के मति विरति दिढ़ाई। देखो ये प्रसंग ल कहे के पहले ये बात ल रखना बहुत आवश्यक है। नहीं,
कामिन के दिखाई, वीरन के मति
दीनता दिखाई, धीरन के मति विरति दृढ़ाई, कामिन के दीनता दिखाई,
तुम परायण करो ना,
विरति दृढ़ाई।
परायण करो।
ये, ये प्रसंग ला रखे के पूर्व ये बात ला रखना जरूरी है। और रखना काबर जरूरी है कि ये, ये बात यदि नहीं रखबे ना तो यहाँ प्रश्न तैयार होई, भाई सीता जी कौन है? तो हम तुरंत कथन उद्भव स्थिति संहार कारणिम क्लेश हारणिम सर्वश्रेयस्करिम सीताम न तो हम राम वल्लभाम। राम जी कौन है? तो तुरते कथन कि राम ब्रह्म परमार्थ रूपा, अविगत कथ अनादि अनूपा, के व्यापक ब्रह्म निरंजन निर्गुण विगत विनोद, असो अज प्रेम भगति बसु कौशल्या के गोद। राम जी ब्रह्म है, ऐसा हम बार बार कहते हैं। तो ये परिदृश्य देखी ना तो लोगन मन सहजी हमार कथा कहत में ही प्रश्न तैयार हो जी कि भाई राम जी यदि भगवान ने कहा था तो भगवान है और सीता जी, सीता जी शक्ति भक्ति शांति तुरीयावस्था जोन जोन हमन कथन नहीं।
जनरल ये बात रटा गए है, सीता जी कहीं बात होई ना तो तुरते <laughs> थोड़ा बाढ़े प्रसंग है कि के ना सीता जी शांति है, सीता जी भक्ति है, सीता जी शक्ति है, सीता जी तुरीय अवस्था है, सीता जी महालक्ष्मी है, ये सब ल लगाथन और लगाथन तो <laughs> प्रसंग में पाँच दस मिनट और बोला जाते नहीं। जनरली ये सब करे लगते चे काबर प्रारंभिक समय में जितनी सारी बातें हमारे अनुभव में रहती उन सारी बातों को जहां भी प्रसंग मिले उसमें प्रविष्ट कराने का ही ध्यान रहता है और इसी से चिंतन को बल मिलता है। कौन ला कामा समोना है, कैसे समोना है, ये बिल्कुल होना चाहिए। नहीं तो मैं वही कहा रहा हूँ, तो इन बातों को, ये, ये पंक्ति को बिल्कुल रखना है ताकि कालांतर में लोग पूछ देंगे कि राम जी ब्रह्म है और सीता जी आदि शक्ति है, तो फिर रावण उनको अपहरण करके क्यों ले गया? राम जी क्या इतने अज्ञ है, अज्ञानी है कि हे खगमृग हे मधुकर श्रेणी तुम देखी सीता मृग नैनी, लता वृक्षों से पता पूछ रहे हैं सीता जी की। नहीं, वैसे ये है स्क्रिप्ट ना राम और सीता के बीच बने हैं। सुनो सियाव्रत रुचि सुशीला मैं कछु करब ललित नरलीला, नरलीला के स्क्रिप्ट राम और सीता के बीच बने और मंच में भूमिका सबके है। तो कम से कम दूरिया के लत नहीं, नजदीक के चेता दो किस भगवान नजदीक के ला जेकर पाठ पहली ते लगा नाटक होना है या लीला होना है तो पाठ ला बरोबर समझाए नहीं है मैनेजर है तो देखते ना एकर बाद ये पर्दा खुली हो काकर पाठ है ओला कोचक ही <laughs> तो रावत जाके कर पहले चेताए नहीं तो भगवान घला वैसे न करी लीला के मंचन तुरंत प्रारंभ हो गए है और सब ला बताए नहीं गए। तो हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, हे खग मतलब गिधर जटायु पाठ आ गए खग नहीं कि आगे परागीध पति देखा और सुमिरत राम चरण जिन रेखा। मृग हनुमान जी या बंदर शाखा मृग है तो इनकर काम आगे कि नहीं। <laughs> और मधुकर श्रेणी पर्वत श्रृंखलाओं की काम, क्योंकि त्रिकूट पर्वत ही में ही तो लंका बसा है क्या, जहां सीता जी को ले जाकर के रावण ने अशोक वाटिका में रखा था। तो मैं अब जौन बात ला कहत रहे कि लक्ष्मण यह मरमन जाना और जो कछु चरित रचा भगवाना कि मांगी नावन केवट आना और कही तुम्हार मरम मैं जाना। केवट कहता है कि मैं आपके मर्म को जानता हूं, लेकिन लक्ष्मण जी भी उस जिस मर्म को नहीं जानते हैं, लक्ष्मण जी नहीं जानते। अच्छा, लक्ष्मण जी जना देना रही इसकी नहीं, संग में चौदह साल गिंजरे थे, दुख सुख पावत लक्ष्मण जी महाराज होकर सेवा करत है नहीं, और कितनी मजबूत सेवा कर रहे हैं कि रघुपति की रति बिमल पताका और दंड समान भयउ जस जाका। रघुनाथ जी की कीर्ति के ध्वज को फहराने के लिए लक्ष्मण जी महाराज स्वयं डंडा बन करके खड़े। डंडा में तो अकड़ रहते, लक्ष्मण जी में कहीं कहीं बात कड़ापन लगती है तो वो इसलिए है। डंडा ला बिल्कुल अड़िया खड़ा होने लगी तो ऐसा लकड़ी बनाए जाए, बेशरम के डंडा बना दे, झंडा लगा दे नहीं। अरे भैया बारह घंटा में ना साढ़े ग्यारह घंटा वो धरती में गोंडत रही झंडा नहीं। अरे बेशरम कहाँ खड़ा होकर रही भाई, है नहीं। तो लचीला नहीं होना चाहिए। जिसमें या जिसके आश्रय में झंडा रहे उस डंडे को कठोर होना चाहिए। तो लक्ष्मण जी कहीं कहीं पर कठोर होते हैं ना, तो ये डंडे बन के रहने के लिए ही कठोर होते हैं, ताकि रघुकुल की कीर्ति का झंडा जो है फहरता रहे सतत। तो जो रघुनाथ जी की कीर्ति के लिए इतने चिंतित हैं कि स्वयं में कठोरता को स्वीकार करके भगवान की कीर्ति को ऊपर रखना चाहते हैं, तो उस लक्ष्मण जी से भगवान ने उस मर्म को छुपाया। प्रश्न ये होता है, लक्ष्मण जी अपनी जिम्मेदारी का बखूबी निर्वहन कर रहे हैं, तो राम जी को अपनी औदार्य का भी तो निर्वहन करनी चाहिए नहीं। अब भगवान ला <laughs> करुणा सागर कहे गए नहीं, कृपा सिंधु कहे गए, तो कृपा करके भी तो लक्ष्मण को बता सकते थे ना। तो कहीं कहीं लगिस <laughs> कि लक्ष्मण जी ला यदि ये मरम ला बता ही दे जाए, नहीं बता ही दे जाए ना, तो रामायण के पूरा कथा ही मेरे समाप्त हो जाए, आगू कथा नहीं बाढ़ी। नहीं काबर नहीं बाढ़ी। <laughs> तो केस रावण ला मारना है तेकर सेती <laughs> मेलक से सीता बनावत हो तो अग्नि में प्रवेश हो जाए, इसी की शीतल का है। रावण ला मारना है तेकर सेती, और ते अशोक वाटिका में रिबे में धनुष बांधर के जाहूँ, फिर बानर मन के सैन्य बल इकट्ठा करबो और फिर उनकर से युद्ध हो ही, और फिर आ, कहना चाहिए रावण और निशाचर वंश के संहार करबो, एकर सेती करत हन। ऐसे कि भगवान को बताती च ना, तो लक्ष्मण जी कहती एक काम कर, तुम नहीं है बैठो <laughs> मैं निपटा का हूँ कितने नहीं। और लक्ष्मण जी कितनी शीघ्रता से ये काम कर लेते, गोस्वामी जी स्वयं कहते हैं कि जग महु सखा निशाचर जेते, कि जग महु सखा निशाचर जेते, और लक्ष्मण नहीं निमिष महु ते ते। निमिष, निमिष काला कथे, एमा निमी के बास बताए गए है टेपरा में। एक बार ऊपर ले नीचे गिरीच ना, तत्का में लंका का राक्षस नहीं, या दुनिया में राक्षस ही नहीं रही।
<laughs> वो काम करके लक्ष्मण जी आई तो सब राक्षस मर नहीं गए, तो फिर भगवान ला लहुटेल नहीं लगी। <laughs> नहीं, अब कामे झर गए। और भगवान जब लौटेल धर तो रामायण लागू गोस्वामी तुलसीदास जी काबर लिखी? रामायण तो यह पूर गए गा, दार भात चूर गए, <laughs> कहानी पूर गए। नहीं, भगवान के इस, इस लीला का विस्तार भी तो होना चाहिए, इसलिए लक्ष्मण जी को ये सब बातें नहीं बताई। तो मैं जो उन बात ला कहत रहे हूँ कि मरम, मरम आगे फिर मरम है, यही परिदृश्य में थोकन आगू फिर मरम है कि मरम बचन से तब सीता बोला और हरि प्रेरित लछी मन मन डोला। मरम बचन तब सीता बोला। ऐमा बहुत अकन तर्क दिए जाते हैं और तर्क आजकल ऐसे भी देते जिन तर्क के विषय में सोचना भी बड़ा दोषपूर्ण लगता है। खैर मैं वो सब बात ला नहीं रखा। मरम बचन तब सीता बोला। साहित्यिक परंपरा में जब सीता कहा थे तो बोली होती कि बोला होती थी? नहीं, तो बोली होना रही से। सीता जी जब बोल रही है तो स्त्रीलिंग होनी चाहिए थे, पुल्लिंग नहीं होनी चाहिए थी। तो गोस्वामी जी लिखते हैं कि मर्म बचन तब सीता बोला और हरि प्रेरित लछि मन मन डोला। मर्म वचन तब सीता बोला, ये बोला शब्द जो है हरि प्रेरित से ला करके उसका संबंध रखा गया है। हरि प्रेरित बोलवावत कौन है? राम जी है, नहीं है? तो कर्ता कौन है? राम जी है, नहीं। मरम वचन तब सीता बोला हरि प्रेरित लक्ष्मण मंडोला। हरि प्रेरित शब्द ला लेकर के यहाँ पर के बोला शब्द लिखे गए, बोला नहीं। जैसे रामचरितमानस में कई जगह ऐसा परिदृश्य आए है कि बोलत कोने है, ककरो मुँह ले जवाब निकलत है, लेकिन बोलवावत वो है, ऐसे ना है नहीं। जैसे अयोध्या में राम जी नहीं है, वनवास चल रहे हैं चौदह बछर के, राम जी के संग में लक्ष्मण जी सीता जी चल रहे हैं और <laughs> राजा दशरथ के मृत्यु हो गए। मृत्यु होए के पश्चात भरत जी ला बुलवाए गिस और भरत जी ला बुलवा करके भरत जी के द्वारा अंत्येष्टि की क्रिया संपादित करे गिस। पितुहित भरत की न जस करनी सो मुख लाख जाई नहीं बरनी। भैरव प्रसाद जी में <laughs> बड़ा सुंदर पंक्ति लिखते हैं, भरत जी पूरा काम करे जो पुत्र ला जिम्मेदारी पूर्वक निर्वहन करना चाहिए। खैर वो बात मैं नहीं रखूँ, लेकिन ओकर बाद एक बैठका होइस, बैठका होइस तो <laughs> भरत जी ला बोले किहिस। भरत जी ला तो राज दे बर ये मन सब के सब चाहिन, लेकिन भरत जी राज्य स्वीकार नहीं करे। तो चित्रकूट में जब अंतिम बैठक होते, अंतिम बैठक में राम जी घलाव रथे, जिनके सामने ये बात रखे जाते कि भरत जी ला ही ये बोलना चाहिए। और भरत जी जब चित्रकूट में बोलिन ना, तो सबसे पहले का करिन, एक तो कभू भगवान श्री राघवेंद्र सरकार के आगू में आंखें मिला करके ऐसे भगवान के <laughs> शकल ला भी नहीं देखे, इतना विनम्र, इतना <laughs> भरत जी में संकोच है, इतना शील है भरत जी में कि राम जी ला सोच दृष्टि देखे नहीं है बेचारा। अब वो भगवान के सामने, गुरु के सामने, महतारी मन के सामने, आ, ये सब के सामने आ, कहीं निर्णय ले ये तो नहीं हो सके। लेकिन ये परिस्थिति में जब जरूरी हो गई कि भरत जी ला ही बोलना है, तो भरत जी का करिन कि ही ये सुमेरी शारदा सुहाई, अमानस ते मुख पंकज आई। ये सुमेरी शारदा सुहाई, ये सुमेरी शारदा सुहाई। सबसे पहले सरस्वती जी के स्मृति करें। और सरस्वती कौन है? सरस्वती कौन है जेकर स्मरण भरत जी करत है कि शारद दारू नारी सम स्वामी और राम सूत्रधर अंतर्यामी। सरस्वती तो भगवान के इशारे में कठपुतली की तरह नाचती है। तो लोगों को भले ही लग रहा है कि भरत जी बोल रहे हैं, लेकिन भरत जी के वाणी तो भरत जी की है, लेकिन बोल कौन रहे हैं? भगवान ही बोल रहे हैं। जैसे <laughs> मर्म वचन तब सीता बोला, ये भी है नहीं। आ, एक बात आते श्रीमद् भागवत जी के, सुखदेव जी राजा परीक्षित ल श्रीमद् भागवत श्रवण कराते हो और स्वयं सुखदेव जी परीक्षित ल भागवत सुन श्रवण करात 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 दसम स्कंद तक के कथा सुनाई, दसम स्कंद तक के। और श्रीमद् भागवत जी है बारह स्कंद के, द्वादश स्कंद श्रीमद् भागवत कथा अठारह हजार श्लोक जिनका, तो दसम स्कंद के अंत तक भगवत कथा में स्वयं समाधिस्थ हो गए सुग्रीव जी, ए, सुखदेव जी। सुखदेव जी जब समाधिस्थ हो गए तो ये परिस्थिति में श्रीमद् भागवत के दो स्कंद के कथा ला परीक्षित जी ला कौन सुनाई? कथा तो बारह स्कंद के हो है का, और दस में होकर समाधि लग गए। समाधि तब तक नहीं माने जाए तब जब तक कि वो वक्ता वक्तव्य देवत बोलत, तो वो समाधि कैसे माने जाए? या तो वो समाधि नहीं लगे और या समाधि लग गए तो फिर वो बोले नहीं। और जब द्वादश स्कंद तक के कथा पूरा हो है, अठारह हजार श्लोक के कथा सुखदेव जी परीक्षित ल सुना है, ऐसे कहा थे, तो सुनाने वाला कोई और ही इसका? बोले हाँ, भगवान स्वयं सुखदेव जी के श्रीमुख से भगवान की कथा स्वयं कहते हैं, नहीं तब बारह स्कंद की कथा हुई। तो यहाँ भी यही है, मर्म वचन तो सीता बोला, लगता तो है कि सीता जी कह रही हैं, लेकिन सीता जी के मुख से भगवान ही कहते हैं। रामचरितमानस में एक और प्रसंग है ना, हनुमान जी जब अशोक वाटिका में जाते हैं, अशोक वाटिका में जाते हैं, तो सीता जी के मुख से जो बात निकले, का निकले कि तत्व प्रेम कर मम अरु तोरा, और जानत पिया एक मन मोरा, और सो मन सदा रहब तो ही पाई। जानत पिया शब्द नहीं, सीता जी और हनुमान जी हैं, माँ है और बेटा है, यहाँ पिया शब्द कैसे आएगा? नहीं है, क्या कहेगा? हाँ, राम जी का संदेश दे रहा है। <laughs> सुनना, हमर दादा हा कहीं खबर दे दीजिए, तोर दाई ले दे खबर ले दे काबेरे की के, तो इसने बोल देबो ददा के संदेश की के नहीं बनत हो बता। <laughs> ददा के संदेश है, लेकिन देने वाला कौन है? बेटा ही है ना। तो हम बेटा के दायित्व ला निर्वहन करत ही संदेश महतारी ले देबो का, है ना भाई? बहन के पास यदि संदेश दे रहे हैं, उसका पति हमारा दामाद है, ए, नहीं बहनों ही है या जीजा है, हाँ, ओकर संदेश ला मान ले बहनी ला, अब भाटो वाला है तो लो काली ऐसे की किथन, पहले भाटो शब्द रखथन नहीं, हाँ, वो जो बोल सकता है वो हम नहीं बोल सकते, लेकिन सीता यहाँ कह रही है तत्व प्रेम कर मम अरु तोरा, और जानत पिया एक मन मोरा, और सो मन सदा रहब तो ही पाही। नहीं ता, कहीं ना कहीं ये बात जो मैं पहले भी कहा था वो बात यही है। सीता जी का संदेश या <laughs> सीता जी को संदेश हनुमान जी के माध्यम से भगवान स्वयं देते हैं, स्वयं देते हैं। नहीं नहीं वैसा है। तो मरम, रामचरितमानस में मरम शब्द को लेकर के जो बातें मैं कह रहा था कि ना मांगी नाव न केवट आना, और कही तुम्हार मरम मैं जा, मरम मैं जाना, मैं जानता हूं मरम। बोले कौन से मरम को केवट जानता था? केवट पूछिस, केवट कथे कि चरण कमल रज कह सब कहीं, चरण कमल रज कह सब कहीं, और मानुष करनी मोरी कछु अही, एहि प्रतिपालम सब परिवारो, और नहीं जानो कछु और कबारो, कि जो प्रभु पार अवश्य गाचहु, मोहि पद पदुम पखारन कहु।
मरम मैं जाना, मरम मैं जाना। और भगवान के उस मर्म को केवट जानता था। कौन से मर्म को? भगवान के जैसा उदार इस दुनिया में कोई नहीं है, ऐसो को उदार जगमाही नहीं। और व्यापक ब्रह्म निरंजन निर्गुण विगत विनोद सो अज प्रेम भगत दिवस। कौशल्या के गोद भक्ति के कारण स्वयं को निराकार से नराकार रूप में परिणत करके इस धराधाम पर आकर के अवतार लिए हैं। तो आज मुझे ठुकरा करके ये नहीं जाएंगे, मेरा शर्त स्वीकार ही करेंगे, मैं जो कहूँगा वो करेंगे। और इसलिए केवट कहते हैं कि कहे तुम्हार मरम मैं जाना। तो मोर कहे के पीछे उद्देश्य ये रिस है, रामचरित मानस की पंक्ति ला रखे के पहली हमला जितना भी समय मिलत है, यद्यपि हमारे स्मृति में है और साहित्य खुले है, तो साहित्य ले एक बार अवलोकन अवलोकन कर लेना पहली जरूरी है। दूसरा बात, ओकर शाब्दिक अर्थ ला देखे के बाद आराम से ओला पढ़े जाए, ताकि हम कहीं न कहीं नया चिंतन या नया भाव हमला मिल सके। और फिर हम साहित्य के देहली दीपक के विषय में चर्चा करें। देहली दीपक ला ऐसे रखो कि केवल दोनों तरफ लगाना है ऐसे नहीं, लेकिन मूल बात जो उन लोगन के बीच हमला रखना है, जिन उद्देश्य से साहित्यकार वो पंक्ति ला लिखे है, इनकर मर्यादा के भी परिपालन हो जाना चाहिए। यही सब बात ला कहत मैं अपन वाणी ला विराम दूँ। आदरणीय साहू जी आगे <laughs> मने ढंग से चेताही है बने लेना <laughs> जुहा ऊपर के बैठ जाबोगा। <laughs> नहीं, एक ही बातें लगातार चलती रहे डेढ़ घंटे दो घंटे तो आदमी में थोड़ा।